हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? राम जी की पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों अभी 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 थोड़ी देर पहले ही UPSSSC की साइट पे जो आपके सामने खुली हुई है, इस पे दो नोटिफिकेशन आए, जिसमें एक नोटिफिकेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखिए नोटिस बोर्ड जो ये जगह है, यहाँ पे यहाँ पे आयोग द्वारा वर्ष 2022 में आयोजित की जाने वाले लिखित परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर है। इसके संबंध में आपको बता चुका हूँ, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड, एएनएम, एएनएम वगैरह, इन सब की डेट्स आ चुकी है लेखपाल के लिए। बस दो महीने से भी कम का समय है लेखपाल के लिए। तो एक तो आप दबा के तैयारी में लग जाइए, साथ में मैं एक चीज आपको दिखा देता हूँ। देखो ये राम जी की पाठशाला का प्लेलिस्ट सेक्शन है और यहाँ पे सब कुछ आपके लिए फ्री है, ठीक है, सब कुछ आपके लिए फ्री है। आपके जितने भी एग्जाम आगे होने वाले हैं उसके लिए आपको सब कुछ यहाँ पे फ्री मिल जाएगा। देखो ग्रामीण परिवेश है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा सेक्शन अलग से बना हुआ है, हिंदी भी है, हिंदी साहित्य का अभ्यास भी है और तमाम चीजें आपको मिल जाएंगी, जीएस वगैरह, और आपकी कल से मतलब क्लासेस भी ये सारी चल जाएंगी, कंटिन्यू हो जाएंगी। आपको बस पढ़ना है बहुत बेहतर तरीके से और सिलेक्शन आपका निश्चित होगा। आप तमाम ये पूरा प्लेलिस्ट सेक्शन आप देखिए, देखिए यहाँ पे हिंदी भी बहुत सारे चैप्टर पढ़े हुए हैं बहुत डिटेल में, शॉर्ट वीडियो में, और बहुत जबरदस्त। और पूरे यूट्यूब पे हिंदी साहित्य का कोर्स नहीं है, ये तेईस वीडियो में बिल्कुल फ्री कोर्स पड़ा हुआ है, आप जाइए पढ़िए और बेहतर तरीके से करिए। अब इंपॉर्टेंट मैं आप, आपको बात बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए एक बहुत जबरदस्त वैकेंसी निकली है, पद कुछ कम है पर है बड़ी जबरदस्त वैकेंसी। जब आप इस सेकंड नोटिफिकेशन को करेंगे, पैट के आधार पर ये भर्ती निकली है, तो जब आप इसको देखेंगे तो इस तरह का ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन खुल के आएगा। और ये पूरा नोटिफिकेशन है आपका आ, सम्मिलित प्रवर एवं अवर वर्ग सहायक, ठीक है ना। ये प्रवर और अवर जो वर्ग सहायक है, आप इसको इस तरह मान सकते हैं, रिव्यू ऑफिसर और assistant review officer, R O N A R O की तरह आप इसको ले सकते हैं। और पूर्ति निरीक्षक यानी सप्लाई Inspector, बहुत जबरदस्त पोस्ट है, ठीक है। तो आपको इसको अप्लाई करना है, मैं आपको दिखाता हूं, मैंने पीडीएफ अलग से डाउनलोड कर रखी है। यहाँ पे देखिए ये पूरा का पूरा है अपना, आज ही देखो ये अभी आ, जारी हुआ है। और विज्ञापन संख्या तीन है मुख्य परीक्षा, यानी कि पैट की परीक्षा के बाद ये तीसरा विज्ञापन है मुख्यतः। हालांकि है तो I think चौथा, पर ये किस हिसाब से दे रहे हैं भगवान जाने, ठीक है। विज्ञापन दो हजार, दो हजार बाईस का, क्षमा चाहता हूं, 2022 का तीसरा विज्ञापन है इनका, और आ, मुख्य परीक्षा के आधार पर चौथा विज्ञापन इनका है। देखो 22 तारीख से यानी कि कल से आपके ये फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और आपकी जो लास्ट डेट है वो 12 मई है इसकी, ठीक है, 12 मई है। इसकी एग्जाम डेट के बारे में मैं आपको बताऊंगा, दिया हुआ है इसकी एग्जाम डेट के बारे में भी। यहाँ पे देखिए आप आवेदन में अंतिम संशोधन आप 19 मई तक कर सकते हैं। अब इसकी कुछ मुख्य बातें आपको बता देता हूं, बहुत जबरदस्त पोस्ट है।
देखो यहाँ पर लिखा गया कि विज्ञापन संख्या ये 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 और प्रारंभिक अर्हता पैट के आधार पर मुख्य परीक्षा के तौर पर इसको लिया जा रहा है यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा। लखनऊ के नियंत्रणाधीन प्रवर वर्ग सहायक है ना, आ, ये क्लास असिस्टेंट टाइप आप कह सकते हैं। प्रवर का मतलब हाई होता है, आप बड़े की तरह से ले सकते हैं। इसके 11 पद हैं, अवर वर्ग सहायक के 20 पद हैं तथा खाद्य तथा रसद विभाग में पूर्ति निरीक्षक सप्लाई Inspector के 45 पदों सहित कुल छिहत्तर पदों पर ये भर्ती है। बहुत जबरदस्त है, आपको ये जरूर भरनी चाहिए। साथ में देखो इसमें हिंदी आएगी, तो हिंदी राम जी की पाठशाला ऐसी आपको करा देगा भाई साहब, आपको दिक्कत नहीं आएगी। बट आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे रेड कलर का एक सब्सक्राइब बटन है, उसको प्यार से थपकी दे देनी है और आपका काम हो जाएगा। बाकी आप पढ़ते रहिए, आपको बहुत मजा आ जाएगा। राम जी की पाठशाला आपके लिए निःशुल्क बहुत बेहतर से बेहतर चीजें करने के लिए आगे आ रहा है, ठीक है। अब आवेदन की प्रक्रिया क्या है, आवेदन की प्रक्रिया मुख्य मुख्य चीजें बता रहा हूं। आवेदन की प्रक्रिया में उन्होंने लिखा है कि भाई आपको वांछित अनिवार्य अर्हता शैक्षिक मतलब आपका एजुकेशनल एलिजिबिलिटी और अन्य अर्हताएं धारित करते हैं, ये जरूरी है, इनके बारे में आगे देखेंगे अभी। और आयु सीमा, ठीक है, बढ़ते आगे तमाम चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं, पैट के आधार पर ये सब चीजें हैं। अब यहाँ पे आप देखिए, ये पूरा का पूरा आप पढ़ सकते हैं, मैं इसको डाल दूंगा Telegram में। अब यहाँ पे देखिए, अभी ये क्या काम करेंगे, ये आप कोई भी मतलब फॉर्म भरिए, आप सब फॉर्म भरिए, और आप चाहे अनरिजर्व से हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, ठीक है ना, आप किसी भी वर्ग से हो, तो आपको अभी 25-25 रुपए इनको जमा करने हैं, ठीक है, 25 रुपए आपको जमा करने हैं। उसके बाद क्या होगा, ये आगे जाके शॉर्टलिस्ट करेंगे। अगर बच्चे कम हुए इसमें तो शॉर्टलिस्ट नहीं करेंगे, सबको एग्जाम में बैठा देंगे, जैसे एएनएम वाले में सभी को इन लोगों ने लागू कर दिया है। बट अगर बच्चे ज्यादा हुए तो शॉर्टलिस्ट करेंगे। अब एक चीज इंपॉर्टेंट है, आप जब फॉर्म भरें तो फॉर्म का प्रिंट आउट जरूर ले लें, क्योंकि यदि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाता है, बहुत अच्छे से आप बढ़ जाते हैं, तो आप जब अभिलेखों की समीक्षा होगी यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो उस समय ये इसकी एक प्रति प्रस्तुत करनी होगी, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये बहुत अच्छे से आपको संभाल के रखनी है। आगे देख दिखाता हूं मैं आपको, ये तमाम चीजें हैं। अब यहां पर देखो इनके पद का पूरा ब्यौरा देख लो, तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में, ठीक है, यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी ने अपने लिए ही इन भर्ती को निकाला है। प्रवर वर्ग सहायक है और अवर वर्ग सहायक है, यानी कि लखनऊ में ही आपको पोस्टिंग मिलने वाली है। 21 से 40, 21 से 40 है। और खाद्य तथा रसद विभाग है ना, जो सप्लाई वाला विभाग है, खाद्य विभाग है, उसमें ये पूर्ति Inspector है ना, बयालीस सौ ग्रेड पे में ये जा रहा है, और ये थोड़ा सा उससे भी लगभग सम-, समकक्षी आप मान सकते हैं। तो आप देखो जो प्रवर वर्ग सहायक है, इसकी यूआर में 4 है और एस, एससी में इसकी 2 पोस्ट है, एसटी में कोई नहीं है। अन्य पिछड़ा में इसकी 4 है और ईडब्ल्यूएस में 1 है, टोटल 11 पोस्ट है। अवर वर्ग सहायक में 8 है, आ, जनरल में, और एसटी में चार है, एस सॉरी एससी में चार है, एसटी में कोई नहीं है, और आपका ओबीसी में छह है, ईडब्ल्यूएस में दो है, टोटल बीस पोस्ट है। और अगर आप सप्लाई Inspector की बात करें तो जनरल में तैंतीस है, एससी में आपकी है दो, एसटी में कोई पोस्ट नहीं है, ठीक है, एसटी में कोई पोस्ट नहीं है, ओबीसी में छह है और ईडब्ल्यूएस में चार है, फोर्टी फाइव है। अस्थायी स्थायी ये हमेशा लिखा ही रहता है, इस पर आप ज्यादा ध्यान नहीं दीजिए, आगे देखते रहिए। देखो ये पूरा का पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है कि ठीक है, आप पढ़ लेना एक बार, मैं मुख्य मुख्य चीजें आपको इसमें बता रहा हूँ। अब यहाँ पे देखो आप, अब विभाग का नाम है। अब देखो ये जो यूपी ट्रिपल एस सी ने प्रवर वर्ग सहायक के लिए क्या है कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए, ठीक है, सिंपल या समकक्ष अर्हता। अधिमानी अर्हता में क्या है कि भाई अगर दो बच्चों ने एक जैसे नंबर लिए तो प्रेफरेंस दिया जाएगा, या तो आपने टेरिटोरियल आर्मी में दो साल तक आ, सेवा दी हो, या एनसीसी बी सर्टिफिकेट आपके पास होल्ड हो, ठीक है। अवर वर्ग सहायक में भी सेम ही है, ग्रेजुएट होने चाहिए आप और ये सब चीज। उसके बाद खाद्य एवं रसद विभाग में जो पूर्ति अधिकारी है, इसके लिए यहाँ पे आप देखिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में स्नातक की उपाधि है ना, आप ग्रेजुएट हो और देवनागरी लिपि में हिंदी का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। तो हिंदी के लिए आप रामजी की पाठशाला को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। अधिमानी अर्हता में ये सब चीजें हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। आयु सीमा, आयु सीमा सिंपल है भाई, फोर्टी इयर्स तक है, ट्वेंटी वन, इक्कीस से लेकर चालीस साल तक है, आप ये देख लीजिए। और आ, बाकी जो रिलैक्सेशन सबको रहता है, यूपी में तो सबको ओबीसी एससी एसटी सबको फाइव इयर्स का है, आप देख सकते हैं ये सब। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मैं देखो इन्होंने अभी आ, क्या बताया है कि आपका जो एग्जाम के बारे में है कि भाई लिखित परीक्षा के संबंध में नोट है कि भाई विज्ञप्ति जो निकाली गई है, अगर इसमें आवेदन बहुत ज्यादा होते हैं तो शॉर्टलिस्ट किया जाएगा पैट के आधार पर, और उनकी लिखित परीक्षा को एक ही शिफ्ट में या एक ही दिन में कराया जाना आ, कोशिश किया जाएगा। यदि एक से ज्यादा शिफ्ट होती है तो नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, ये आप सिंपल सी बात है। अभी ना तो इन्होंने लोगों ने सिलेबस इसका बताया है ना इसका पैटर्न बताया है, जब भी बताया जाएगा मैं आपको अवगत करा दूंगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और चीजें मैं दिखा देता हूँ अगर इसमें कुछ इंपॉर्टेंट हो, बस इतना ही है इसमें। एक चीज मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी एग्जाम कैलेंडर जो है, हम एग्जाम कैलेंडर खोल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर इसकी डेट लिखी हुई है मेरे दोस्तों। आपका जो ये एग्जाम है ये आपका उनतीस जून को होगा, ठीक है। मैं इसको सेव कर लूँ एक बार, फिर आराम से हम अपने इसको ओपन कर पाएंगे, कोई इशू अपने को नहीं रहने वाला है इसमें, ठीक है। ये देखिए, I think ये खुल जाए जल्दी, हाँ ये खुल गया है।
ये देखिए, तो ये जो आपका एग्जाम होने वाला है दोस्तों, ये देखो यहाँ पे आप सम्मिलित अवर प्रवर एवं अवर वर्ग सहायक पूर्ति निरीक्षक, ये 29 जून को आपका एग्जाम है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और आपका फॉरेस्ट गार्ड का 21 अगस्त को है, उसके बाद अनुदेशक जो आईटीआई वाले था 17 जुलाई को है, और मुख्य जो है 19 जून 2022 को आपकी परीक्षा होनी है, ये आपको ध्यान रखना है। एएनएम की 8 मई को। तो कुल मिला के सारी जानकारी मुझे आपको देनी थी, उम्मीद करता हूँ सब चीज समझ में आई होगी। क्लासेस आपकी बहुत जल्दी चलने वाली है, कल से ही आपकी कंटिन्यू हो जाएंगी, आप जरूर देखें, निःशुल्क है, छोटी वीडियोस में बेहतर कंटेंट। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।